नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है फिर से नए वीडियो में। 30 डे वर्क हार्ड चैलेंज का आज का ये तीसरा दिन है और हम चल दिए हैं अपने रूम से ग्राउंड की ओर। लगभग ढाई किलोमीटर दूरी पे है ये ग्राउंड, तो साइकिल ले लिए हैं और सीधे चलते हैं ग्राउंड की ओर। ये टीएनवी कॉलेज का गेट है और इंटर करते हैं और साथ ही साथ हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से वर्क हार्ड करते हैं और ग्राउंड की ओर चलते हैं। काफ़ी लोग यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ पे अपना प्रैक्टिस भी करते होंगे, क्योंकि आपको पता होगा फिट रहना उतना कितना ज़रूरी होता है, जितना पढ़ाई ज़रूरी तो उतनी ही ज़रूरी फिट रहना भी ज़रूरी होती है। इसीलिए मैंने ये फील्ड पे जाने का ये सिलसिला जारी किया है। और आप देख सकते हैं काफ़ी लोग यहाँ पे आ चुके हैं, रनिंग तैनिंग कर रहे हैं और धूप भी हल्की सी धूप आ चुकी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हालांकि मैं रनिंग नहीं करूँगा, रनिंग हल्का सा करूँगा क्योंकि उतना फास्ट तो नहीं कर पाता, और सिर्फ एक्सरसाइज करेंगे यहाँ पे। और यहाँ ऊपर से व्यू आपको कुछ इस तरह से दिखेगा जो कि पूरा ग्राउंड को कवर करता है। देख सकते हैं लगभग अभी ग्राउंड खाली हो चुकी है क्योंकि यहाँ काफ़ी सुबह चार बजे से ही आते रहते हैं और फिलहाल अभी ड्यूटी पे कोई चल जाते हैं। तो हम अपना योग या फिर जो भी वर्कआउट होता है हम करेंगे। ये है आस, ये मैंने यूट्यूब से ही देखा था बाबा रामदेव बाबा का, उन्होंने इस तरह से किया था तो वही ट्राई करते हैं क्योंकि सांस लेने की क्षमता इस तरह से बढ़ता है और सीधी रीढ़ को रखने से मानसिक संतुलन भी बना रहता है। तो हम सीधा ध्यान में लगते ध्यान करते हुए अपने और एक्सरसाइज का हालांकि हमको ज़्यादा आइडिया नहीं कौन सा एक्सरसाइज करना चाहिए, जहाँ तक हमको मालूम रहता है जो भी दोस्तों से सीखा या फिर यूट्यूब के माध्यम से मैंने जो सीखा है उसी को एक्सरसाइज बेसिक एक्सरसाइज करते हैं। तो इसके बाद सीधे चलते हैं घर की ओर और यहाँ से चना खाते हैं। चना मैंने कल ही फूल दे दिया था और ये आप देख सकते हैं फूल के तैयार हो गया है और खाते हैं और सीधा चलते हैं लाइब्रेरी को। देख सकते हैं अभी मॉर्निंग में फ्रेश फीलिंग कर रहे हैं और फिलहाल अभी कोई नहीं आया है क्योंकि मॉर्निंग में कम आते हैं और उसके बाद लगभग दस बजे के बाद स्टूडेंट पूरा भर जाते हैं। तो हम और तीन वहाँ दो पीछे दिख रहा होगा, दो लड़का आए हैं लाइब्रेरी में। फिलहाल अपना रूटीन जो है वो फॉलो करते हैं। आ, सबसे पहले जो मैंने कल जो बायोलॉजी का आज जैसे ही रूटीन मैंने बना लिया, एक एक घंटा सबको देना है, तो जहाँ तक मैंने छोड़ा था वहीं से फिर से स्टार्ट करेंगे। ये डे टू का, डे थ्री का जो है, मैंने बायोलॉजी का जो भी जितना रखा था नोट्स जो खान सर का स्टडी कर रहा था उसको कंटिन्यू करते हैं क्योंकि रिवाइजिंग उतनी ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये मैंने पिछले वीडियो में बताया था और उसी जगह से मैंने फिर से स्टार्ट किया कि रिवाइजिंग करना क्योंकि आप बार बार रिवाइजिंग करेंगे तो आपको सारी चीज़ें याद रहते जाएंगी, क्योंकि एक बार में आप किसी को याद नहीं होता, हालांकि हमको तो याद नहीं होता एक बार में, तो इसीलिए मैं बार बार कोशिश करता हूँ कि अपने जो रूटीन है उसको फॉलो करें। मैंने रूटीन बना लिया कि सब प्रत्येक सब्जेक्ट को डेढ़ घंटा या फिर एक घंटा अलग-अलग तरीके से मैंने बना रखा है, जो आपको देखने को मिल मिल जाएगा। अगर बायोलॉजी ख़त्म हो जाता है तो फिर उसके जगह पे दूसरा कोई चैप्टर जैसे केमिस्ट्री या फिर फिजिक्स रख देंगे और इस तरह से मेरा डेली चलते रहेगा। उसके बाद करंट अफेयर, तो इस तरह से मैंने अपना टाइम टेबल बना लिया है, जो कि ट्राई करते हैं कि पूरी तरह से रूटीन को फॉलो करें। कभी-कभी ऐसा होता है कि लेट जगने के कारण पूरा रूटीन फॉलो नहीं हो पाता, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि अपना जितना भी मैंने जो रूटीन बनाए हैं उनको फॉलो करें, क्योंकि अगर आप एक दिन मिस कर देते हैं तो उसके दूसरे दिन भी मिस हो जाती है। तो कई इस तरह से आप मिस ना करें, अपने रूटीन को बरकरार रखते हुए। रूटीन के हिसाब से अब दूसरा शेड्यूल आता है, जो कि मैंने पॉलिटिकल साइंस को सेकेंड नंबर पे रखा था। तो हालांकि मैंने कल और परसों जो कि मैं आप देख रहे हैं लगातार इस वीडियो को thirty day work hard channel में, तो जिस जगह से मैंने छोड़ा था फिर से वो इसी जगह से कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि पर एक ही दिन में एक ही सब्जेक्ट को पढ़ना आ, ये अच्छी बात नहीं होती है, क्योंकि इस हमारे अनुसार ये अच्छी बात नहीं होती, क्योंकि आप एक ही सब्जेक्ट को रखेंगे तो फिर दूसरा सब्जेक्ट का वीक हो जाएगा। तो मैं कोशिश करता हूँ कि सभी प्रत्येक सब्जेक्ट को एक साथ लेके जाने का, और क्योंकि आप एक साथ लेते हुए जाएंगे तो सारा सारा एक साथ कवर होगा। और मैंने ये जो दूसरा शेड्यूल है पॉलिटिकल साइंस का, मैंने जिस जगह से छोड़ा था उस जगह से कंटिन्यू करते हैं, और अपने साथ ही साथ जहाँ भी इम्पोर्टेंट हमको लगता है वहाँ अंडरलाइन पेंसिल से या फिर हाईलाइटर से मैं उसको अंडरलाइन कर लेता हूँ, ताकि बार बार दोबारा जब फिर दोबारा कभी बुक पढ़े तो पूरा किताब ना पढ़ना पड़े, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो भी मैंने नोट करके रखा है या फिर अंडरलाइन करके रखा है, सिर्फ मैं उन्हीं को पढ़ूँ तो उसके बाद हमको पूरा समझ में आ जाए कि कहाँ पे क्या हुआ है, क्या इम्पोर्टेंट्स है। तो इस तरह से आप भी जब भी पढ़ाई करें तो पेंसिल साथ में ज़रूर रखें, क्योंकि इससे होता है कि आप जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट रहे या फिर लगे और उसका इंक्लूड भी करते जाइएगा, इससे आपकी टाइम भी बच जाएगी और साथ ही साथ रिवाइजिंग रिवाइजिंग करने में काफ़ी ज़्यादा समय बच जाएगा। अभी नाइट का समय हो गया है, फ़िलहाल कम सारे स्टूडेंट आए हैं और हम अपना रूटीन फॉलो कर रहे हैं। तो अभी फिर फिर से ऑब्जेक्टिव में आए हैं, और ऑब्जेक्टिव जो कि आपको बताए होंगे किरण पब्लिकेशन का जो ऑब्जेक्टिव हम ऑब्जेक्टिव बुक था एसएससी का, उसी से मैं कर रहा हूँ, क्योंकि उसमें बहुत सारा क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का दिया हुआ है, उन्नीस सौ संतानवे से लगभग न्यू करेंट तक दिया हुआ है, तो एक साथ मिल जाती हैं तो रिवाइजिंग करने में और साथ ही साथ आपको पता चल जाता है किस लेवल से आपको क्वेश्चन पूछा जाता है और उस लेवल से आप उस तरह से आपको तैयारी मिल तैयारी हो जाती है। और साथ जब आप बुक पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ से क्वेश्चन उठाया जाता है, तो इस माध्यम इस तरह से हमको गहराई से पढ़ना पड़ेगा। और साथ ही साथ आप ये भी कमेंट में बताएं कि आप किस तरह से रूटीन फॉलो करते हैं या फिर आप किस तरह से पढ़ते हैं, आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपका ये थोड़ा सा अच्छा लगे तो मैं भी कोशिश करूंगा कि उसको फॉलो करने का, क्योंकि हम, हमें भी मोटिवेशन मिल सके।
ताकि।
और ये जो 30 day work hard challenge का जो ये तीसरा दिन है, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया और इस तरह से आप हमें चैनल सपोर्ट करें और वीडियो को लाइक करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। आज के ब्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं फिर से नए वीडियो में। Bye bye, take care, thank you.